हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का 21 फरवरी को गणित का पेपर कैसा आएगा, आज आप सभी को यूपी बोर्ड के द्वारा जो गणित का modal paper वायरल किया गया है, इस modal paper को यहाँ पे हल करेंगे, जिससे आपको पता चल जाएगा कि 21 फरवरी को आपके गणित का पेपर में कौन सा प्रश्न आने वाला है और कैसा आएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम गणित का modal paper का पूरा हल देखेंगे और फ्रेंड्स आपको प्रश्न भी दिखाएंगे कि आपका प्रश्न किस प्रकार से बोर्ड के एग्ज़ाम में आने वाला है। तो फ्रेंड्स, ये आपके सामने सत्र 2022 और 2023 में बोर्ड के द्वारा आपका पेपर वायरल किया गया है, ठीक है। देखिए, इसमें क्या रहेगा, आपका पूर्णांक 70 नंबर का रहेगा, तीन घंटा पंद्रह मिनट का आपको समय मिलेगा। चलिए, आपका समय बर्बाद न करते हुए सीधे प्रश्नों को हल करते हैं और दिखाते हैं कि आपका प्रश्न कैसे आएगा। फ्रेंड्स, ये आपके सामने खंड अ है, इसमें आपको कम 20 नंबर का बहुविकल्पीय प्रश्न पूछेगा, जिसमें से इसमें पहला आपका सवाल है कि एक परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार सदैव होता है। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको यहाँ पे बता दें और इसको हल करके बताते हैं फ्रेंड्स कि किसी भी परिमेय संख्या का, देखिए यहाँ पे परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार क्या होता है। देखिए फ्रेंड्स, जैसे परिमेय संख्या का मतलब होता है किसी भी संख्या को p अपन क्यू के रूप में लिखना है। जैसे यहाँ पे चार है और बटा के आठ लिख दिए, यह आपका क्या हो जाएगा, परिमेय संख्या। इसको आप भाग देंगे तो कितने बार देखिए, दो दूना के चार, दो चौक को आठ, यानी दो एक दो, दो दूना के चार, एक बटा के दो भाग देंगे कितना होगा, जीरो दशमलव पाँच होगा। ये जीरो दशमलव पाँच क्या है आपका, शांत है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बताने का मतलब क्या है, परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार सदैव जो होता है आपका शांत होता है। तो इसका सही जवाब आपको होगा बी। तो एक परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार क्या होता है, हमेशा फ्रेंड्स शांत होता है। तो फ्रेंड्स चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। फ्रेंड्स, ये आपके सामने दूसरे नंबर का सवाल है कि एक शून्यतर परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल होता है। फ्रेंड्स, आपसे बस इतना निवेदन करते हैं कि आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स, इसमें से आप जो modal paper करा रहे हैं, आपके बोर्ड के एग्जाम में कम से कम तीस पैंतीस नंबर का क्वेश्चन फंसेगा, ठीक है। तीस और पैंतीस नंबर का क्वेश्चन जरूर फंसेगा, एकदम जो आज बता रहे इसी में से सेम टू सेम आएगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या है कि एक शून्यतर, शून्यतर मतलब होता है कि जिसमें शून्य ना हो, ठीक, उस परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल होता है। तो फ्रेंड्स, जब शून्यतर परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का सदैव गुणनफल जो होता है आपका एक अपरिमेय संख्या होता है। इसका सही जवाब होगा ए। देखिए, इसको एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं। तो देखिए, एग्जाम्पल में क्या होता है कि जैसे दो क्या है, एक परिमेय संख्या है, इसमें कर अपरिमेय, अपरिमेय की जगह पे तीन ले लेते हैं। देखिए यहाँ पे दो क्या है आपका परिमेय है, इसमें क्या करा गुणनफल कर अपरिमेय, अपरिमेय का मतलब तीन लेते हैं, गुणा कर लीजिए दो गुणे करड़ी में तीन। तो फ्रेंड्स ये क्या हो जाता है आपका एक अपरिमेय होता है। तो फ्रेंड्स एक शून्यतर परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का जो गुणनफल होता है सदैव अपरिमेय संख्या होता है। ये एग्जाम्पल ध्यान में रखिएगा, ठीक है।
आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे आपको बताते हैं और दिखाते हैं सवाल। देखिए क्या है कि रेखा यक्स बराबर जीरो और दो यक्स प्लस तीन वाई बराबर बारह का प्रतिच्छेद बिंदु है। यहाँ पे फ्रेंड्स आपका निर्देशांक चार कामा जीरो जीरो कामा चार इस प्रकार से आंसर दिया है, ऑप्शन है। तो देखिए अब यक्स बराबर यहाँ पे जीरो है तो आपका देखिए समीकरण क्या दिया है, यहाँ पे दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर बारह दिया है। यहाँ पे दो एक्स का मान कितना दिया है जीरो, तो यहाँ पे जीरो रख लीजिए प्लस तीन वाई बराबर बारह। देखिए दो का जीरो में गुणा करेंगे जीरो प्लस तीन वाई बराबर कितना हो जाएगा बारह। देखिए तीन वाई बराबर बारह तो वाई बराबर कितना हो जाएगा बारह बटा के तीन, तीन एक तीन, तीन चौको बारह। यानी कि यहाँ पे आपका यक्स कामा वाई का मान कितना आया, यक्स का मान देखिए जीरो दिया तो जीरो रखेंगे कोष्टक में, वाई का मान चार आया तो चार, जीरो कामा चार। देखिए ऑप्शन, देखिए ऑप्शन देखिए बहुत करीब है, चार कामा जीरो है, जीरो कामा चार है, जीरो कामा माइनस चार, माइनस चार कामा जीरो, तो आपका आंसर कितना आया है जीरो कामा माइनस चार। तो इसका सही जवाब आप, आपका होगा सेकेंड वाला, ठीक है। चलिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। देखिए इस सवाल को कैसे लगाते हैं, सिंपल तरीका से आपको बताएंगे। देखिए क्या है कि वह सबसे बड़ी संख्या जिससे सत्तर और एक सौ पच्चीस को विभाजित करने पर क्रमशः शेषफल पाँच, पाँच और आठ प्राप्त होता है। देखिए यहाँ पे जो पूछा वह सबसे बड़ी संख्या, जब सबसे बड़ी संख्या पूछता है और दे रहा है और शेषफल बच रहा है, यानी कि सत्तर और दे रहा है एक सौ पच्चीस को विभाजित करने पर क्रमशः पाँच शेष, तो देखिए इसमें से पाँच घटा लीजिए, यहाँ पे आठ शेष बचा आठ इसमें से घटा, देखिए इसमें से घटाएंगे तो आपका पैंसठ होगा और एक सौ पच्चीस में से आठ एक सौ पच्चीस में से आठ घटा लीजिए तो कितना बचेगा एक सौ सत्रह। अब पूछ रहे वह सबसे बड़ी संख्या, तो इसका क्या निकालेंगे आप, यानी पैंसठ और एक सौ सत्रह का आप एच सी एफ निकाल लीजिए, ठीक है। यहाँ ऑप्शन से भी आप देख सकते हैं कि इसमें संख्या देखिए चारों ऑप्शन में से कौन सी ऐसी संख्या जिससे ये संख्या दोनों कटेगा, या डायरेक्ट निकाल के बताते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए पैंसठ के एक सौ सत्रह में भाग दीजिए, कितने बार जाएगा, एक बार जाएगा, ठीक है। ये आपका होगा पैंसठ, देखिए सात में से पाँच गया दो, ग्यारह में से छः गया पाँच। फिर आप क्या करेंगे कि बावन का भाग पैंसठ में देंगे, ठीक है, कितने बार में जाए, एक बार में, यहाँ बावन कर लीजिए, दो में से तीन हो गया, यहाँ से एक हो जाएगा। अब यहाँ पे तेरह हो रहा है फ्रेंड्स, तेरह का भाग किस में देंगे, बावन में, तेरह चौको बावन, ठीक है, ये कट जाएगा। तो आपका कितना आ रहा है तेरह, इसका सही जवाब आपको होगा एक, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ से आप यहाँ से ऑप्शन से भी मिला सकते थे, ऐसी संख्या बताना था कि जिससे वो संख्या तेरह, तेरह से देखिए पैंसठ भी कटेगा, तेरह से सत्रह भी कटेगा, तो इस तरह भी आप बता सकते थे, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं, ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। अब इस सवाल को देखिए कैसे हल करते हैं।
आपके सामने सवाल है कि समीकरण दो एक्स प्लस ए वाई बराबर एक तथा तीन एक्स माइनस पाँच वाई बराबर सात का कोई भी हल नहीं होगा यदि ए का मान होगा। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे। देखिए यहाँ पे दो एक्स प्लस ए वाई बराबर एक है, ठीक है, इसकी तुलना करेंगे A one X plus B one Y बराबर सी वन से। इसी प्रकार इधर है तीन एक्स माइनस पाँच वाई बराबर सात है, यहाँ पे तुलना करेंगे A two X plus B two Y बराबर सी टू। देखिए इसे तुलना करेंगे तो ए वन का मान आ जाएगा आपका दो, बी वन का मान आ जाएगा आपका ए और सी वन का मान आएगा एक, ठीक है। इसी प्रकार जब इधर तुलना करेंगे आप तो ए टू का मान आ जाएगा तीन, बी टू का मान आएगा माइनस पाँच और सी टू का मान हो जाएगा आपका सात, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ये दो समीकरण दिया का कोई हल नहीं है। देखिए ये कंडीशन आपको पता होना चाहिए कि जब दो चर रैखिक समीकरण देता है उसका कोई हल नहीं होता है तो उसका कंडीशन क्या होता है। देखिए कोई हल नहीं, यानी कि देखिए कोई हल नहीं, जब कोई हल नहीं होगा तो कंडीशन क्या होता है आपका, ए वन बटा के ए टू बराबर बी वन बटा के बी टू बराबर सी वन बटा के सी टू। देखिए कंडीशन में क्या होता है कि जब कोई हल नहीं होता तो is not होता है, यानी कि ये इसके बराबर नहीं होता, बस मान रख के हल कर लीजिए। देखिए ए वन का मान कितना है दो, ए टू का मान कितना है आपका, ए टू का मान है तीन, बी वन का मान कितना है फ्रेंड्स, बी वन का मान है ए, बी टू का मान कितना है माइनस पाँच, ठीक है। हमसे सिर्फ ए का मान ज्ञात करना है, यहाँ पे पूरा मान रख लेते हैं। सी वन का मान कितना है एक, सी टू का मान कितना है सात, तो हम ये बराबर नहीं तो हम सिर्फ ए का मान ज्ञात करना है तो यही दोनों लेकर चलेंगे। देखिए पाँच की तरह करें माइनस पाँच दूना के दस हो जाएगा तीन, तो ए का मान कितना आ जाएगा माइनस दस बटा के तीन। अब ऑप्शन में देखते हैं कि माइनस दस बटा के तीन कहाँ पे दिया है, तो ये इसका तीसरा वाला सही जवाब है, ठीक है। तो इसका क्या आंसर होगा, देखिए फ्रेंड्स कितना माइनस दस बटा के तीन आया है, यहाँ पे ऑप्शन में देख लीजिए माइनस दस बटा के तीन कहाँ पे दिया, तीसरा वाला सही है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं, ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, इस सवाल को हल करके बताएंगे, ठीक है। अब देखिए इस सवाल को कैसे हल करेंगे, पहले सवाल पढ़ लेते हैं, पूछ क्या रहा है। द्विघात समीकरण दो एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस तीन बराबर जीरो के बारे में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। अब ये द्विघात समीकरण दिया है, ठीक है, इसमें पूछ रहा है दिए गए समीकरण के विविक्तीकरण शून्य से कम है, समीकरण के कोई मूल वास्तविक नहीं है, समीकरण का विविक्तीकरण शून्य है, समीकरण के मूल वास्तविक है। देखिए अब कंडीशन यहाँ पे दिया है दो एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस तीन बराबर जीरो दिया है। अब क्या करेंगे कि A X square plus B X plus C equal to zero से तुलना कर दीजिए, तो ए का मान हो जाएगा आपका दो, बी का मान हो जाएगा माइनस चार, सी का मान हो जाएगा आपका तीन। अब देखिए विविक्तकरण को डी से दिखाते हैं और डी बराबर होता है B square minus four A C होता है। अब बी का मान कितना है, बी का मान माइनस चार का स्क्वायर कर लीजिए, माइनस चार, ए का मान कितना है दो, सी का मान कितना है तीन, चार का स्क्वायर करेंगे सोलह हो जाएगा, चार दूना के आठ, आठ तीन के चौबीस, जब इसे घटाएंगे चौबीस में तो माइनस कितना बचेगा आठ। तो फ्रेंड्स देखिए ये क्या है कि आपका जो विविक्तिकर आ रहा है माइनस में आ रहा है, तो इसका मतलब डी का मान जो है जीरो से कम है। डी का मान किससे आ रहा है, जीरो से कम। जब जीरो से कम होता है तो इसको कहते हैं काल्पनिक या मूल वास्तविक नहीं होता, यानी इसे क्या बोलेंगे, मूल वास्तविक विक नहीं है, मूल वास्तविक नहीं है। ठीक, अब ऑप्शन में देखिए फ्रेंड, देखिए अब विविक्तिकर का मान जीरो से कम भी है और समीकरण का कोई मूल वास्तविक नहीं है, तो देखिए यहाँ मूल वास्तविक नहीं है, तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा, इसका बी वाला। देखिए फ्रेंड्स, आपको यदि ऑप्शन में ये नहीं रहता तो आप लगा सकते थे ऑप्शन में दिए गए समीकरण के विविक्तिकरण शून्य से कम है, इसका जवाब ये भी हो जाता आपका ना, लेकिन ऑप्शन में है कि समीकरण के कोई मूल वास्तविक नहीं है, तो पहले इसका जवाब बी वाला आप लगाइएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, सातवां नंबर का सवाल है कि ए ओ बी सी एक आयत है जिसके तीन शीर्ष जीरो कमा तीन, जीरो कमा तीन और पाँच कमा जीरो है, तो इसका विकर्ण होगा ऑप्शन है। देखिए आप इस सवाल को लगाएंगे कैसे, पहले एक आयत बना लीजिए। देखिए ये आयत इस प्रकार बना लेंगे और इसका नाम अपने मन से ए ओ बी सी अपने मन से दे दीजिए। देखिए ए का मान दिया कितना, जीरो कमा तीन, बी का मान कितना दिया है, ओ का मान है जीरो कमा तीन, बी का मान कितना है पाँच कमा जीरो। अब फ्रेंड्स इसका विकर्ण देखिए ए और बी को जब मिलाएंगे तो ये ए बी क्या हो जाएगा, विकर्ण होगा, और ए और बी के बीच की दूरी ज्ञात कर लीजिए। देखिए इसको आप यक्स वन मान लीजिए, इसको वाई वन मानिए, यक्स टू मानिए, वाई टू मान लीजिए। अब ए बी के बीच की दूरी का फार्मूला देखिए कैसे लगाएंगे आप, यहाँ लिखिए ए बी के बीच की दूरी, पूरा सवाल हम ध्यान से देखिए फ्रेंड्स, बीच की दूरी, ठीक है, जहाँ पे ना समझ में आए आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है, अपने तरफ से प्रयास पूरा कर रहे हैं कि आपको प्रत्येक सवाल एकदम हल करके बताए। देखिए x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर। अब यहाँ मान रख लीजिए, यक्स वन का मान कितना है जीरो, यक्स टू का मान कितना है पाँच, यानी कि पाँच का स्क्वायर कर लीजिए, वाई वन का मान कितना है तीन माइनस वाई टू का मान कितना है जीरो का स्क्वायर, ठीक, करड़ी में देखिए पाँच में से जीरो कटाएंगे यानी पाँच, यानी पाँच का स्क्वायर करेंगे तो पचास पच्चीस हो जाएगा, तीन का स्क्वायर के तीन में से जीरो कटाएंगे तीन, तीन, तीन का स्क्वायर तितली के नौ, अब जोड़ लीजिए कितना हो जाएगा चौंतीस, यानी कि आपका आंसर कितना आया, विकर्ण कितना आया करड़ी में चौंतीस। अब ऑप्शन देख लीजिए कहाँ पे है, ऑप्शन में देखेंगे तीसरा नंबर का आपका सही है, यानी कि इसका विकर्ण का क्या होगा, विकर्ण हो जाएगा आपका करड़ी में चौंतीस। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो आठवां नंबर का है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, एकदम सिंपल है फ्रेंड्स। देखिए आठवां नंबर का सवाल है कि यदि समीकरण x square plus k x minus पाँच बटा के चार बराबर जीरो का एक मूल एक बटा के दो है तो के का मान। देखिए मूल का मतलब होता है कि यहाँ पे यक्स का मान यहाँ पे दिया है और के का मान पूछ रहा है। पहले इस समीकरण को लिखते हैं। देखिए क्या दिया है, X square plus K X minus पाँच बटा के चार बराबर जीरो। यहाँ पे आपका मूल देने का मतलब ये यक्स का मान, यक्स का मान कितना दिया है, एक बटा के दो, तो यहाँ यक्स जहाँ लिखा है एक बटा के दो रखिए, एक बटा के दो का स्क्वायर प्लस के गुणे यक्स की जगह कितना, एक बटा के दो माइनस पाँच बटा के चार। अब इसी को हल कर लीजिए, इसका करेंगे स्क्वायर तो एक बटा के चार हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, के बटा के दो हो जाएगा माइनस पाँच बटा के चार हो जाएगा बराबर जीरो हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स एक बटा के चार, यहाँ चार और चार आधार बराबर है तो पाँच में से एक घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस चार बटा के चार हो जाएगा और प्लस के बटा के दो हो जाएगा बराबर जीरो। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करना है आपको, यहाँ पे चार का चार के चार, चार के माइनस एक प्लस के बटा के दो बराबर जीरो। देखिए के बटा के दो एक को पक्षांतर कर तो माइनस एक दे प्लस एक हो जाएगा और के बटा क्या हो जाएगा, दो का गुणा करेंगे दो एक दो हो जाएगा, के का मान कितना आया दो, और यही आपका आंसर हो जाएगा। चलिए ऑप्शन में देखते हैं कि के का मान कहीं दो दिया है तो देखिए ऑप्शन देख लीजिए, तो ऑप्शन देखिए दो दिया है माइनस दो दिया है, तो ध्यान से लगाइएगा आपका आंसर प्लस में आया है, के का मान कितने आया दो आया है, तो सिर्फ यही लगाइएगा तो पहला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है। <clears throat> देखिए क्या है सवाल, दो त्रिभुज समरूप होते हैं, यानी दो त्रिभुज समरूप कब हो गए, यदि इनके संगत कोण बराबर हो, इनकी संगत भुजा एवं एक ही अनुपात में हो, उपयुक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही जवाब होगा तीसरा नंबर कि दो त्रिभुज समरूप होते हैं यदि उसके संगत कोण बराबर हो और उसकी संगत भुजाओं का अनुपात बराबर हो, तब वो दोनों त्रिभुज क्या होते हैं, समरूप होते हैं। ठीक है, ये दसवां नंबर का सवाल है, यदि एक समकोण त्रिभुज एबीसी में कोण सी बराबर नब्बे अंश, ए सी बराबर तीन सेंटीमीटर और बी सी बराबर चार सेंटीमीटर है तो बिंदु सी से जाने वाली माध्यिका की माप होगी। देखिए अब माध्यिका की माप निकालना कैसे निकालते हैं, देखिए ये आपके सामने एक समकोण त्रिभुज बना लीजिए इस तरह। देखिए सी को समकोण बना, यहाँ पे ए ले लीजिए और बी ले लीजिए, ठीक है, कहीं भी ले सकते हैं। देखिए ए सी का मान दिया है तीन और बी सी का मान दिया है यहाँ पे चार। तो फ्रेंड्स पहले आप विकर्ण मतलब ए सी ए बी पहले कर्ण पहले ज्ञात कीजिए। देखिए पाइथागोरस पर में से पता होगा कि कर्ण का स्क्वायर जो होता है आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर होता है, इस तरह होता है ना फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे आधार कितना है, चार है, आधार तीन है तो तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर, तितली के नौ और चार चौको सोलह हो जाएगा आपका पच्चीस। ठीक है, यानी कर्ण का स्क्वायर आ गया आपका। अब वर्ग मूल्य ले लीजिए, यहाँ कर्ण बराबर कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, यानी कि आपका ए बी कितना आया पाँच। अब देखिए कह रहा है बिंदु सी से, यानी सी से सामने वाले वाली माध्यिका की माप, यानी इस पे ऐसे डालिए। अब एक चीज़ आपको पता होना चाहिए कि जो यहाँ पे डी ले लीजिए। अब देखिए सी डी जो होता है माध्यिका सी डी बराबर, देखिए माध्यिका माध्यिका सी डी बराबर जो होता है कर्ण का आधा होता है, यानी ए बी का आधा हो जाएगा। ए बी पाँच है तो पाँच का आधा कर लीजिए, कितना हो जाएगा? दो दशमलव पाँच हो जाएगा। कितना आया? दो दशमलव पाँच। इसका सही जवाब क्या होगा? दो दशमलव पाँच, पहला वाला सही होगा। फ्रेंड्स ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, ग्यारहवां नंबर का। देखिए एक समचतुर्भुज के विकर्णों की लंबाई 16 सेंटीमीटर और 12 सेंटीमीटर है, तब इस समचतुर्भुज की भुजा की लंबाई कह रहा है पता करना है, भुजा की लंबाई। तो पहले एक समचतुर्भुज बना लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स ये क्या है आपका, एक समचतुर्भुज है, ठीक। देखिए ये क्या है, विकर्ण। विकर्ण जो होते हैं एक दूसरे को नब्बे अंश पे काटते हैं। अब देखिए यहाँ पे विकर्णों की लंबाई कितना दिया है, सोलह। देखिए इसका लंबाई सोलह है और इस विकर्ण की लंबाई कितना है, बारह। अब देखिए फ्रेंड्स एक चीज़ यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे विकर्ण जो होते हैं एक दूसरे को अर्धक करते हैं, यानी कि देखिए बारह का आधा, ये यहाँ से लेके यहाँ तक बारह का आधा कितना हो जाएगा, छः, और सोलह का आधा कितना हो जाएगा, आठ। अब ये विकर्ण की भुजा ये है तो इसकी लंबाई ज्ञात करना है, तो कैसे ज्ञात करेंगे आपको, वही नब्बे अंश का कोण बनाते हैं एक दूसरे के ऊपर। तो देखिए आठ का स्क्वायर कर लीजिए प्लस छः का स्क्वायर कीजिए, वही कर्ण ज्ञात करना है ना, कर्ण, ठीक है। पाइथागोरस, ये इस त्रिभुज में आप पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे इस त्रिभुज में ना। देखिए ये पूरा, देखिए आठ का चौंसठ होगा, छः का छत्तीस होगा, जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा। कर्ण आ गया, और कर्ण क्या है, भुजा है, दोनों पक्षों को वर्गमूल ले लीजिए, तो यहाँ कर्ण वाला कितना हो जाएगा, सौ का वर्गमूल दस, यानी कि कितना आ जाएगा आपका, दस आ जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, समझ में आ गया होगा आपको कैसे लगाना है इस सवाल को। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा आपका दस सेंटीमीटर। ठीक है, चलिए ऑप्शन देखते हैं कि ऑप्शन में क्या दिया है। देखिए ये ग्यारहवां नंबर का सवाल है जिसका ऑप्शन यहाँ पे नौ सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर, बीस सेंटीमीटर। तो फ्रेंड्स अभी अब हल किया तो कितना आया था आपका, दस सेंटीमीटर, तो इसका सही जवाब होगा सेकेंड वाला। ठीक है, अब चलिए इस सवाल को लगाते हैं। अब देखिए इस सवाल को कैसे लगाएंगे आप। बारह नंबर के दो समरूप त्रिभुजों की भुजाएं चार चार अनुपात नौ के अनुपात में है, इन त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात। देखिए फ्रेंड्स ये सिंपल है, जब भुजाओं का अनुपात देगा, पहले यहाँ पे देखिए यदि समरूप त्रिभुज है और भुजा का अनुपात दिया रहे, क्षेत्रफल का अनुपात पूछे तो भुजा का जो अनुपात है तो इसको लिखिए चार बटा के नौ लिखेंगे ना अनुपात को इस प्रकार, इसका वर्ग कर लीजिएगा। देखिए चार चौको सोलह, नौ नौ इक्यासी, अनुपात में लिखना रहेगा कि सोलह अनुपात इक्यासी लिखेंगे। चलिए ऑप्शन देखते हैं कहाँ पे है। ऑप्शन देखें सोलह, तो ये चौथा वाला, ये और ये ऑप्शन दोनों सेम है, बस अंतर क्या है इक्यासी पहले यहाँ पे बाद में। तो इस ऑप्शन को थोड़ा देख के बोर्ड के एग्जाम के समय ध्यान से लगाइएगा कौन सा ऑप्शन सही है, तो इसका चौथा वाला सही है, सोलह अनुपात इक्यासी। चलिए अगले नंबर तेरहवें नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपके सामने तेरह नंबर का सवाल है, इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे। यहाँ पे है कि चार टेन थीटा बराबर तीन, तो four sine theta minus cos theta upon four sine theta plus cos theta बराबर होगा। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे लगा सकते हैं। यहाँ पे लिखा है आपका पहले कि फोर टेन थीटा बराबर तीन, तो क्या करते हैं पर टेन थीटा ज्ञात कर लेते हैं। टेन थीटा बराबर कितना हो जाएगा तीन, और चार को इधर करेंगे चार कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए क्या कर सकते हैं कि अब सवाल जो है उसको लिखते हैं, पूरा हल करके बताएंगे फ्रेंड्स, एकदम शांतिपूर्वक ध्यान से बस अंत तक वीडियो देखिए। कास थीटा अपान यहाँ पे कितना four sine theta plus cos theta. अब देखिए फ्रेंड टेन है तो टेन को आपको पता होगा कि आप इस प्रकार भी लिख सकते हैं, sine theta upon cos theta भी लिखा जाता है। तो यहाँ से क्या करते हैं कि कास कॉमन लेते हैं, तो कास कॉमन लीजिए यहाँ से कास, तो देखिए ऊपर बचेगा यहाँ पे फोर, यहाँ पे बचेगा sine theta upon cos theta minus एक। इसी प्रकार नीचे से कास कॉमन लीजिए, यहाँ से कितना बचेगा फोर, यहाँ से हो जाएगा sine theta upon cos theta और यहाँ पे प्लस एक हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इस सवाल को पूरा हल करते हैं। यहाँ से कास से कास कट जाएगा, यहाँ पे फोर है तो फोर लिखिए गुणे sine theta upon cos theta का जगह कितना लिख सकते हैं तीन बटा के चार, तो यहाँ पे लिखिए तीन बटा के चार माइनस एक अपान यहाँ पे चार है, sine theta upon cos theta की जगह पे तीन बटा के चार, तो तीन बटा के चार लिखिए माइनस एक कर लीजिए। देखिए इसको हल कीजिए, देखिए चार से चार कट जाएगा, चार से चार कटेगा, बचेगा यहाँ पे तीन माइनस एक, यहाँ बचेगा यहाँ प्लस है फ्रेंड्स, ठीक है, तीन प्लस एक, तीन में से एक जाएगा दो हो जाएगा, तीन एक चार हो जाएगा। इसको और सिंपल कर लीजिए, दो एक दो, दो दो के चार, एक बटा के दो। अब देखिए एक बटा के दो ऑप्शन में कहाँ दिया है फ्रेंड्स, जब ऑप्शन में एक बटा दो देखेंगे तो यहाँ पे तो इसका सही जवाब होगा तीसरा नंबर का सही हो जाएगा एक बटा के दो। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं, इसको ट्रिक से लगा सकते हैं। देखिए इसको ट्रिक से कैसे लगा सकते हैं, साइन पचहत्तर अंश अपन कास पंद्रह अंश का मान होगा। अब इन दोनों को जब इस प्रकार से सवाल जब भी बोर्ड के एग्जाम में देगा तो ये कोण जो है दोनों कोण को जोड़ के देखिएगा नब्बे अंश आ रहा है कि नहीं। देखिए पाँच पाँच दस सात एक आठ एक नौ, यदि नब्बे अंश आ जाएगा तब इसका मान हमेशा सदैव एक होता है, ठीक है। तो इसका सही जवाब आपका हो जाएगा सेकेंड वाला, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं, या आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यदि एक वृत्त का परिमाप वर्ग के परिमाप के बराबर है तो उनके क्षेत्रफल का अनुपात होगा। देखिए फ्रेंड्स इस प्रकार के सवाल को कैसे लगाएंगे आप। यदि एक वृत्त का परिमाप जो है, वृत्त का परिमाप का मतलब होता है, देखिए वृत्त है इधर वर्ग है, तो वृत्त का परिमाप का फार्मूला होता है टू पाई आर होता है, वर्ग का परिमाप का होता है फोर ए होता है, फार्मूला याद रहना चाहिए। अब क्या करेंगे, इसे त्रिज्या ज्ञात कर लीजिए, आर बराबर क्या हो जाएगा चार ए अपान यहाँ से टू पाई आ जाएगा। देखिए दो एक दो, दो के चार हो जाएगा, यानी टू ए बाई पाई हो जाएगा, ठीक है, टू ए बाई पाई। अब कह रहा है कि उनके क्षेत्रफलों का अनुपात, यानी क्षेत्रफलों का अनुपात का मतलब होता है कि वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल अपान वर्ग का क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल, ठीक है। अब फार्मूला है कि वृत्त का क्षेत्रफल का फार्मूला पाई आर स्क्वायर होता है, वर्ग का क्षेत्रफल का भुजा का स्क्वायर होता है। देखिए पाई है गुणे आर के जगह कितना है दो ए अपान पाई का स्क्वायर है, अपान ए की जगह कितना ए स्क्वायर रहने दीजिए। देखिए पाई गुणे दो दुना के चार ए स्क्वायर हो जाएगा, ये पाई स्क्वायर होगा, ये ए स्क्वायर हो जाएगा। देखिए एक पाई से एक पाई कट जाएगा और यहाँ से ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कट जाएगा, यहाँ से बचेगा चार बटा के पाई, ठीक है, चार बटा के पाई बचेगा। यहाँ से चार लिखिए, पाई का मान बाईस बटा के सात होगा तो क्या हो जाएगा, देखिए बाईस बटा के सात तो बाईस यहाँ पर रह जाएगा और सात ऊपर चला जाएगा, दो दुना के चार ग्यारह बार में सात दुना के चौदह बटा के ग्यारह कितना आ जाएगा आपका, ग्यारह बटा के चौदह, अरे सॉरी दोस्तों चौदह बटा के ग्यारह आएगा। तो चौदह बटा के ग्यारह, देखिए चौदह बटा के ग्यारह आ रहा है, चौदह बटा के ग्यारह अनुपात में लिखना रहेगा तो कैसे लिखेंगे, चौदह अनुपात ग्यारह, ये आंसर होगा, ठीक है। इस प्रकार से सवाल को लगाना है तो इसका सही जवाब होगा आपका सेकेंड वाला, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स। यह आपके सामने अगले नंबर का सवाल है सोलह नंबर का, कि दो गोलों के आयतनों का अनुपात इतना है, उनके पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात होगा। दो गोला है ना फ्रेंड्स, तो देखिए पहले गोले का हम we one मान लेते हैं, दूसरे गोले को we to मान लेते हैं, इसका अनुपात कितना दिया है चौंसठ अनु चौंसठ बटा के सत्ताईस कर लीजिए, ठीक है अनुपात। देखिए गोले का आयतन का फार्मूला होता है चार बटा के तीन पाई आर वन, यानी पहले गोले का आयतन तो आर वन ले लीजिए, यहाँ पे क्यू कर लीजिए, चार बटा के तीन पाई are to पे क्यू कर लीजिए, यहाँ पे चौंसठ बटा के सत्ताईस। देखिए चार बटा के तीन से चार बटा तीन, पाई से पाई कटेगा, यानी आर वन बटा के are to का पूरा के क्यू हो जाएगा, इसलिए कि क्यू है, यहाँ चौंसठ बटा के सत्ताईस है, ठीक है। दोनों पक्षों क्या निकालेंगे, क्यू निकालिए, इधर भी दोनों पक्षों क्या निकालेंगे, क्यू निकाल लीजिए। अब यहाँ पे देखिए आप फ्रेंड्स, यहाँ पे आर वन बटा के are to बटा कितना हो जाएगा, चौंसठ का वर्गमूल होता है चार, अरे घनमूल होता है चार और सत्ताईस का घनमूल होता है तीन। आर वन बटा के are to का मान है चार बटा के तीन। अब देखिए पूछ क्या रहा है, उनके पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात। पृष्ठीय क्षेत्रफल का मतलब हुआ कि पहले गोले का क्षेत्रफल और दूसरे गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल। देखिए फार्मूला होता है four pi R square one होता है, फोर पाई are to का स्क्वायर। देखिए फोर से फोर पाई से पाई कट जाएगा, आर वन बटा के are to का मान चार बटा के तीन आया है, इसका स्क्वायर स्क्वायर कर लीजिए, कितना हो जाएगा चार चौको सोलह, तितली के नौ, अनुपात में लिखना रहा सोलह अनुपात नौ कर लीजिए, ठीक है। चलिए इसमें देख लीजिए सोलह अनुपात नौ कहाँ पे दिया है, तो इसका सही जवाब होगा चौथा नंबर का, ठीक है। अब आपके सामने ये अगला नंबर का सवाल है सत्रह नंबर का। देखिए यहाँ पे कह रहा है एक से दस तक की धनात्मक विषम संख्याओं का समानांतर माध्य। चलिए एक से लेकर दस तक हम विषम संख्या लिखते हैं। देखिए एक प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात प्लस, ठीक है, नौ, यही होगा विषम संख्या। और बटा के सभी विषम संख्याओं का योग बटा के पदों की संख्या, कितने पद, एक दो तीन चार पाँच, पाँच है तो पाँच कर लीजिए, जोड़ लीजिए, तीन एक चार, पाँच चार नौ, नौ एक दस सोलह, सोलह नौ पच्चीस, पच्चीस बटा के पाँच भाग दे लीजिए, कितने बार में पाँच, तो इसका समानांतर माध्य कितना होगा, पाँच होगा। तो कितना आएगा फ्रेंड्स, इसका सही जवाब होगा पाँच। चलिए ऑप्शन को देखते हैं।
सत्रहवा का ऑप्शन है आपका, देखिए पाँच आया है ना, पाँच आया तो इसका सही जवाब होगा पाँच, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अब यहाँ पे है माध्यिका को आलेखीय विधि द्वारा निम्न में से किससे प्राप्त किया जाता है? तो माध्यिका को आलेखन विधि का प्रयोग किया जाता है तो उसमें तोरण उसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं? तोरण। तो इसका सही जवाब एक होगा, ठीक है, तोरण। जो ग्राफ इस तरह खींचते होंगे ना, पता होगा, पढ़े होंगे, तो ग्राफ इस तरह नहीं खींचा जाता है, ऐसे करके आता है ग्राफ, ये तोरण कहलाता है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यदि कुछ प्रेक्षणों का माध्य 27 तथा बहुलक 45 है तब माध्यिका होगी। फ्रेंड्स इस सवाल को तो आप तो हम कहेंगे कि कम से कम दो तीन बार लगा लीजिए, कन्फर्म है कि आपके एग्जाम में आएगा। अब यहाँ पे पूछ रहा है माध्यिका, तो इसका फार्मूला पता होना चाहिए कि बहुलक, माध्य और माध्यिका में संबंध क्या होता है। देखिए यहाँ पे बहुलक बराबर होता है, एक बार फार्मूला लिख देते हैं जिससे आपको फार्मूला याद रहे। बहुलक बराबर होता है तीन गुणे माध्यिका, माध्यिका माइनस दो गुणे माध्य, यह फार्मूला होता है। चलिए अब रख लेते हैं हम, बहुलक दिया है पैंतालीस तो पैंतालीस लिखिए, तीन गुणे माध्यिका है, माध्यिका लिखिए, और माइनस दो गुणे माध्य कितना है, माध्य सत्ताईस तो सत्ताईस लिख लीजिए। देखिए पैंतालीस तीन गुणे माध्यिका और सत्ताईस दो सात चौदह, दो दो चार एक पाँच चौवन, और पक्षांतर कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पे हो जाएगा पैंतालीस माइनस पक्षा चौवन हो जाएगा, और यहाँ पे तीन गुणे माध्यिका होगा, माध्यिका होगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स ये सवाल इधर है, ठीक। अब देखिए जोड़ लीजिए तो पाँच चार नौ, पाँच चार नौ, और तीन को पक्षांतर करेंगे बटा के तीन, तो ये हो जाएगा माध्यिका, माध्यिका। देखिए कटाएंगे तो कितने बार में आएगा, तैंतीस बार में, तो आपकी माध्यिका कितना आएगा, तैंतीस आएगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं कितना आया माध्यिका, तैंतीस। तो चलिए ऑप्शन में देखते हैं, तैंतीस दिया है, जब ऑप्शन में देखेंगे तो इसका सही जवाब होगा सेकेंड वाला। चलिए आपके सामने अगले नंबर का सवाल है, देखिए यहाँ पे बीस नंबर का है, वर्गीकृत आंकड़ों की से से अधिक प्रकार, से से कम प्रकार की संचयी बारंबारता वक्रों के प्रतिच्छेद बिंदु के भुज से आंकड़ों का प्राप्त होना है। तो फ्रेंड्स से से अधिक प्रकार और से से कम प्रकार किसमें, माध्य में यूज करते हैं, बहुलक में करते हैं, माध्यक में करते हैं, या उपयुक्त में से सभी में करते हैं। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा सेकेंड वाला, माध्यक में करते हैं। से से अधिक प्रकार और से से कम का प्रकार किसमें यूज करते हैं, माध्यक में करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स आपके यहाँ पे बीस बहुविकल्पीय प्रश्न कंप्लीट होते हैं। अब देखते हैं खंड ब में सभी खंड करना है। अब देखिए यहाँ पे प्रश्न आपको दिखा देते हैं। आपका दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांकों का गुणनफल दो से विभाज्य है, यह कथन सत्य है या असत्य, कारण दो नंबर का पूछेगा, ठीक है। इसको पूरा हल करके आपको वीडियो अपलोड अलग से कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर सिर्फ प्रश्न को देख लीजिए आप। ख वाला यदि काट थीटा बराबर सात बटा के आठ तो वन प्लस साइन थीटा, अगले question one minus sine theta one plus cos theta one minus sine theta का मान होगा, ये भी दो नंबर का है। इन सभी प्रश्नों को फ्रेंड्स आप हल कीजिएगा, ठीक है।
ग का एक शंकुआकार बर्तन जिसका आंतरिक व्यास 10 सेंटीमीटर, ऊंचाई 24 सेंटीमीटर पानी से भरा है। पानी को एक बेलनाकार बर्तन जिसका आंतरिक व्यास 20 सेंटीमीटर में डाला जाता है, बेलनाकार पात्र में, ठीक है, बेलनाकार पात्र में डाले गए पानी की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। यह भी आपका दो नंबर में। सभी प्रश्न आपको दिखा देते हैं फ्रेंड्स, जिससे आप इन सभी प्रश्नों को हल करें, और यदि आपसे हल नहीं हो पाएगा तो बता दीजिएगा, वीडियो आप लोगों के लिए इसको हल करके अपलोड कर देंगे। देखिए निम्न आंकड़ों का समानांतर माध्य ज्ञात कीजिए। यह आपका वर्ग अंतराल और बारंबारता है। यहाँ समानांतर माध्य से सवाल पूछा है, यह भी आपका दो नंबर का सवाल है। आपका अगला सवाल है कि बिंदु माइनस चार का छः माइनस छः का जीरो तीन का माइनस आठ को जोड़ने वाले रेखाखंड को किस अनुपात में विभाजित करता है, यह भी आपका दो नंबर का सवाल है। के का मान ज्ञात कीजिए यदि बिंदु दो कामा तीन चार कामा के छः का माइनस तीन संरेख है, ठीक है, संरेख से भी आपसे सवाल है, सवाल को देखिए हल कीजिए आप। दूसरा नंबर का है निम्नलिखित में से किन्हीं पांच खंडों को हल कीजिए। अब यहाँ पे दिया है आपको छह सवाल दिया है जिसमें से पांच को आपको हल करना और प्रत्येक चार चार नंबर का एकदम सेम टू सेम इसी प्रकार का पेपर रहेगा फ्रेंड्स आपके एग्जाम में। ग्राफ द्वारा जांच कीजिए कि रैखिक समीकरण युग्म दो एक्स प्लस वाई माइनस छः बराबर जीरो, चार एक्स माइनस दो वाई माइनस चार बराबर जीरो संगत है। यदि ऐसा है तो ग्राफी विधि द्वारा हल कीजिए, ये भी चार नंबर का है, ठीक है। आपका अगला है कि दो संख्याओं के वर्गों का अंतर 180 है, छोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या का आठ गुना है, दोनों संख्या ज्ञात कीजिए, चार नंबर का है, ठीक है। आपका ग है कि चार सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्त पर छः सेंटीमीटर त्रिज्या के एक संकेंद्रीय वृत्त के किसी बिंदु से एक स्पर्श रेखा की रचना कीजिए और उसकी लंबाई का मान ज्ञात कीजिए, ये भी आपका चार नंबर का, सभी चार चार नंबर के फ्रेंड्स है। आपको देखिए दो खंभे जिसकी ऊंचाई छः मीटर और ग्यारह मीटर है तथा ये समतल भूमि पर खड़े हैं, यदि इनके पाद बिंदु के बीच की दूरी बारह मीटर है तो इनके ऊपर सिरों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। कितने नंबर का? चार नंबर का ये भी सवाल है। अब देख लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका है कि यहाँ पे किसी स्कूल की कक्षा यक्स की इक्यावन लड़कियों की ऊंचाइयों का एक सर्वेक्षण किया गया है और निम्नलिखित आंकड़ों से प्राप्त किया गया है। अब यहाँ पे क्या करना है आपको, इसका माध्यक ज्ञात करना है, यह भी आपका चार नंबर का है, ठीक है। चलिए देखिए आपके सामने अगला प्रश्न है आपका सवाल है कि यदि नीचे दिए हुए आंकड़ों का माध्यक दिया अट्ठाईस दशमलव पाँच हो, हो तो यक्स और वाई के मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। इस प्रकार से ये है, इस सवाल को हल कर लीजिएगा आप। अगला नंबर का सवाल है कि निम्न समीकरणों के युग्म को रैखिक समीकरण के युग्म में बदल कर हल कीजिए, ठीक है। इसको इस प्रकार के सवाल आपको कराए हैं, छः नंबर का सवाल है, ठीक है। डेली बाय डेली अपलोड करेंगे वीडियो मैथ का, सभी वीडियो आप जरूर देखिएगा फ्रेंड्स। देखिए आपके सामने अगला नंबर का है तीन वर्ष, ठीक है, तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु का व्युत्क्रम और अब से पाँच वर्ष बाद आयु के व्युत्क्रम का योग एक बटा तीन है, उसका उसकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। ये एकदम इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको हल कर लीजिएगा, छः नंबर का है।
इन दोनों में से कोई एक ही सवाल करना है फ्रेंड्स। देखिए अथवा का मतलब होता है चाहे इसे करें चाहे अगले वाला, इन दोनों में से किसी एक को ही आपको करना है। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। एक बहुमंजिली भवन के शिखर से देखने पर एक आठ मीटर ऊंचे भवन के शिखर और तल के अवनमन कोण क्रमशः तीस अंश और पैंतालीस अंश है। बहुमंजिली भवन की ऊंचाई और दो भवनों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। छह नंबर इसको कीजिए या इस वाले सवाल को कीजिए, ठीक है, पढ़ लीजिए दोनों सवाल। आपके सामने अगला नंबर का पांचवा नंबर का सवाल है। देखिए यहाँ पे कि एक बर्तन एक उल्टे शंकु के आकार का है, इसकी ऊंचाई क्रमशः ऊंचाई आठ सेंटीमीटर, उसके ऊपरी सिरे की त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर है। यह ऊपर तक पानी से भरा हुआ है। जब बर्तन में शीशे की कुछ, ठीक है, यहाँ कुछ है, फिर इसके बाद दिखाते हैं फ्रेंड्स, ठीक। यहाँ पे देखिए आप गोलियां जिनमें प्रत्येक जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक गोला है डाला जाता है। इसमें से भरे हुए पानी का एक चौथाई भाग बाहर निकल जाता है। बर्तन में डाली गई शीशे की गोलियों की संख्या ज्ञात कीजिए। कितने नंबर का? छः नंबर का है। देखिए इस वाले प्रश्न कीजिए चाहे इसको कीजिएगा। एक गोलाकार कांच के बर्तन की एक बेलन के आकार की गर्दन है जिसकी लंबाई आठ सेंटीमीटर और व्यास दो सेंटीमीटर है, जबकि गोलाकार भाग का व्यास आठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। इसमें भरे जा सकने वाले पानी की मात्रा मापकर एक बच्चे ने यह ज्ञात किया कि इस बर्तन का आयतन 345 वर्ग सेंटीमीटर है। जांच कीजिए कि इस उस बच्चे का उत्तर सही है या नहीं, या मानते हुए कि उपरोक्त मापन आंतरिक मापन है। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपका जो बोर्ड के द्वारा पेपर वायरल किया गया है वो math का पेपर आपके सामने हम सभी हल करके और सभी प्रश्नों को दिखा दिए हैं। इस प्रश्न को आप एक दो बार जरूर हल कर लीजिएगा फ्रेंड्स। इसमें से आपको बता दें कम से कम आपके कम से कम पाँच या छः क्वेश्चन आप डायरेक्ट फंसेंगे, ठीक है। तो इस प्रश्न को पूरा हल कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।